Hello friends, welcome to my YouTube channel. Friends, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि YouTube से आप अगर किसी भी सॉन्ग को डाउनलोड करना चाहो, किसी भी गाना को आप डाउनलोड करना चाहो तो किस तरीके से आप डाउनलोड कर सकते हो। आज की इस वीडियो में हम आपको यही बताने वाले हैं, तो वीडियो को बिल्कुल स्किप मत करिएगा और लास्ट तक बने रहिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं विदाउट टाइम वेस्ट किए। तो इसके लिए फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको अपने YouTube ऐप से बाहर आ जाना है और YouTube ऐप से बाहर आने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर सबसे पहला काम आपको अपने प्ले स्टोर ऐप को ओपन कर लेना है। अब प्ले स्टोर ऐप को ओपन करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको सर्च ऑप्शन नीचे देखने को मिल जाएगा। जब से प्ले स्टोर का न्यू अपडेट आया है फ्रेंड्स, सर्च ऑप्शन नीचे के साइड में आ गया है, तो इसी पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपका प्ले स्टोर में सर्च बार देखने को मिल जाएगा टॉप साइड में, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। और इस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको सर्च कर लेना है YouTube। इस तरीके से आपको YouTube लिखकर सर्च कर लेना है। उसके बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपका YouTube ऐप देखने को मिल जाएगा। तो अगर आपके YouTube ऐप पर कोई अपडेट आया है तो अपडेट करके यहाँ पर आपको अपने YouTube ऐप को न्यू वर्जन में कर लीजिएगा, ताकि उसमें वो सेटिंग मिल सके जिससे आप किसी भी सॉन्ग को डाउनलोड कर पाओ। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले आपको अपने YouTube ऐप को न्यू वर्जन में अपडेट कर लीजिएगा। अपडेट करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको ओपन का ऑप्शन आ जाएगा, तो इसी ओपन के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। ओपन के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपका YouTube ऐप ओपन हो जाएगा। तो उसके बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको एक सेटिंग करनी है। इसके लिए फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको एक प्रोफाइल का नीचे ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। और इस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको एक सेटिंग्स का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, इसी सेटिंग्स के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। अब सेटिंग्स के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको डाउनलोड्स का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, इसी डाउनलोड्स के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको डाउनलोड क्वालिटीज़ का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक करना है। और उसके बाद यहाँ पर आपको फर्स्ट नंबर वाले आस्क ईच टाइम वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको डाउनलोड ओवर वाईफाई ओनली इस तरीके से ऑन होगा, तो इसे आपको ऑफ कर देना है। उसके बाद फ्रेंड्स, रिकमेंडेड डाउनलोड्स इस तरीके से ऑन होगा, तो इसे भी ऑफ को ऑफ कर देना है, यानी कि इन दोनों ऑप्शन को ऑफ को ऑफ रखना है। उसके बाद यहाँ से आपको बैक हो जाना है। अब बैक होने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ से जिस भी सॉन्ग को आप डाउनलोड करना चाहते हैं उसे आपको यहाँ पर सर्च कर लेना है। जैसा कि मान लीजिए फ्रेंड्स, यहाँ से मैं सर्च कर लेता हूँ इस तरीके से। उसके बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको जिस भी गाने को आप डाउनलोड करना चाहते हैं उसे आपको क्लिक करके यहाँ पर पहले इस तरीके से प्ले कर लेना है। अब प्ले करने के बाद फ्रेंड्स, अगर कोई ऐड आता है तो ऐड को पहले आपको स्किप कर देना है। स्किप करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको डाउनलोड करने का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, तो इसी डाउनलोड के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। अब जैसे ही डाउनलोड के ऑप्शन पर आप क्लिक करोगे फ्रेंड्स, तो यहाँ पर डाउनलोड क्वालिटी का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर आपको फर्स्ट नंबर वाले मीडियम क्वालिटी के ऑप्शन पर क्लिक करके यहाँ पर आपको डाउनलोड के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अब जैसे ही डाउनलोड के ऑप्शन पर क्लिक करोगे फ्रेंड्स, ये वीडियो यानी कि ये सॉन्ग आपके फ़ोन में डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हो डाउनलोडिंग लिखा हुआ आ गया। जैसे ही डाउनलोड के ऑप्शन पर आप क्लिक करोगे उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ से आपको इसे बैक हो जाना है। अब इस गाना को आप देखना चाहो कि कहाँ पर ये डाउनलोड होकर आया है, तो इसके लिए फ्रेंड्स सबसे पहले आपको अपने यहाँ से जो भी डाटा ओपन किए रहेंगे उसे आपको ऑफ कर देना है। अगर मोबाइल डाटा ऑन किए रहेंगे तो उसे भी ऑफ कर देना है और इसे भी वाईफाई अगर कनेक्ट कराए रहेंगे तो इसे भी ऑफ कर देना है। ऑफ करने के बाद फ्रेंड्स अब आपको अपने YouTube ऐप को ओपन कर लेना है। अब YouTube ऐप को ओपन करने के बाद फ्रेंड्स जो भी सॉन्ग आप डाउनलोड किए रहेंगे वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। अब इस पर आप क्लिक करके इस सॉन्ग को अगर आप सुनना चाहो या वीडियो देखना चाहो तो इस तरीके से आप देख पाओगे। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हो ये वीडियो चल रहा है और यहाँ पर सॉन्ग भी चल रहा है। तो फ्रेंड्स इसी तरीके से आप किसी भी सॉन्ग को अगर डाउनलोड करना चाहो YouTube से तो इसी तरीके से आप डाउनलोड कर सकते हो। तो फ्रेंड्स ये रही छोटी सी जानकारी। अगर आपको जानकारी थोड़ा सा भी हेल्पफुल और नॉलेजेबल लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।